आपको ये जानकर बड़ी हैरानी होगी कि एक छोटी सी कैंडल जलाकर या electrolysis परफॉर्म करके submarine के अंदर सांस लेने लायक oxygen बनाई जाती है। समुद्र में खारा पानी होने की वजह से अगर आप उसका electrolysis करेंगे तो हाइड्रोजन और क्लोरीन गैस प्रोड्यूस होंगे। ऐसी स्थिति में क्लोरीन गैस submarine में काम करने वाले क्रू के लिए जानलेवा साबित हो सकती है। इसीलिए पानी का electrolysis करने से पहले रिवर्स ऑस्मोसिस के थ्रू पानी का desalination किया जाता है और उसके बाद उसका electrolysis परफॉर्म करके oxygen जनरेट होती है। लेकिन मान लीजिए अगर किसी कारण से submarine में बिजली की समस्या उत्पन्न हो जाए तो ऐसी स्थिति में पानी के अंदर oxygen कैसे प्रोड्यूस होगा? तो ऐसे में आप एक मोमबत्ती जलाकर oxygen को बना सकते हैं।
जब आप आयरन को बर्न करते हैं तो उसको बर्न करने के लिए आपको oxygen देनी पड़ती है, जिससे बाय प्रोडक्ट के रूप में आयरन ऑक्साइड प्रोड्यूस होता है और यह आयरन ऑक्साइड सोडियम क्लोरेट के साथ रिएक्ट करके oxygen प्रोड्यूस करता है और इस तरह से एक छोटी सी कैंडल बड़ी ही आसानी से सांस लेने लायक oxygen दे पाती है।